करतिक ओल्लाइं क्लासिस आपका बहुत बहुत स्वागत है कारतिक ओल्लाइं क्लासिस में तो आज हम बात करेंगे किसके बारे में जो हमारा चैप्टर चल रहा था क्लास टेंथ की कैमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर था हमारा chemical reactions and equations लास्ट जो lecture था उसमें हमने एक introduction लिया था इस चैप्टर का और उसकी मदद से हमने जानने की कोशिस करी थी क्या इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले ठीक है कौन से पढ़ने वाले हैं, उसके बारे हमने बात करी थी, एक basic idea लिया था, day to day, life examples का लेकर, कुछ concept हमने तयार किये थे, कि chemical change क्या होता है, chemical reactions क्या होती है, ठीक है, कैसे हम कह सकते हैं, कि कोई chemical change, कोई भी change, वो chemical change है या chemical change नहीं है, कैसे कह सकते हैं, कि कोई chemical change है, तो उसी lecture की series में, आज हम बात करेंगे, next topic का, कि जो की हमने discuss किया था, last lecture के अंदर भी, कि how can you say that a particular change is a chemical change, उसी को हम आगे बढ़ाएंगे, इस lecture के अंदर, with the help of some examples of NCRT, NCRT में examples दे रखे हैं, उनको ले कर, जो activities दे रखे हैं, उनको ले कर, हम समझने की कोशिश करेंगे, कि chemical change क्या होता है, कब हम कह सकते हैं, कि कोई चीज़ chemical change है, और chemical change क्या होता है, ठीक है, तो आई स्टार्ट करते हैं मैठा, तो NCRT की, first chapter की activity है, हमारे कौन सी activity भई, activity 1.1, इसके बात हो रही है, तो इसमें आप देखोगे, right side bis activity में, एक हमारे पास क्या है, एक burner है, ठीक है, सातमें यहाँ पर दिखार का वेटा, क्या दिखार का है, magnesium ribbon दिखार का यहाँ पर, एक pong है, जिसके मदद से हम magnesium ribbon को पगड़ते हैं, नीचे एक watch glass है, ठीक है, उस watch glass हमें क्या देखने हो मिल रही है, magnesium oxide हमें देखने को मिल रही है, इस activity के बारे में हम पड़ेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले बाद safety precautions की बात करें, जब भी इस activity को हम पर फार्म करते हैं, तो जो magnesium ribbon होता है, magnesium ribbon राइक कुछ इस प्रकार का होते है, क्लंबा सा एक है, ribbon like structure होता है, तफला सा metal का, magnesium का, ठीक है, जो की color wise की बात करें, तो कैसा होत का होता है, silver type का होता है, silver gray type का होता है, magnesium ribbon, तो आईए हम बात करते हैं, इस activity के बारे में, तो इसमें क्या बात कही हुए है, clean a magnesium ribbon about 2 cm long by rubbing it with sandpaper, जो magnesium ribbon हमने लिया, उस magnesium ribbon को हमें क्या करना है, साफ करना है, with the help of sandpaper, ठीक है, तो यहां से भी हमारी question बनता है, इस तो में discuss करेंगे आगे हम, ठीक है, कि हमें साफ क्यों करना चाहिए, पर ले एक्टिविटी कर लेते हैं, उसके बाद क्या कहा गया इसमें, hold it with a pair of tongs, ठीक है, चिम्ती टाइप का पर पकड़ने का होता है, टॉंग होते हैं, ज tongs की हाँ पर requirement होती है, उसके बाद burn it using a spirit lamp, spirit lamp की मदद से में क्या करना है, इसको जलाना है, ठीक है इस जो magnesium रिबन है, इसको हमें क्या करना है, जलाना है ठीक है, और burner की मदद से, या कोई matis की मदद से जला सकते हो, एंड उसके बाद क्या करना है, collect the ash, so formed in a watch glass, इससे जो राक बनेगी, उसको हमने क्या करना है, collect करना है, ठीक है दिखार करना है, आपर watch glass दिखार करना है, तो इसक से पहले मैंने बताया आपको, कि जो magnesium और color कैसा होता है वेटा, वो somehow gray color का क्या होता है, magnesium रिबन होता है, ठीक है, जब इसको हम जलाएंगे, ठीक है, जब इसको जलाएंगे हम, तो magnesium को हमने क्या किया बेटा, burn किया, जलाया, in the presence of oxygen, तो जो reaction हमारी होगी, वो कौन सी होगी हम MgO, ठीक है, twice of MgO, और twice of Mg, यह हमारी reaction आएगी, ठीक है, यह जो magnesium oxide हमारी बनेगी बेटा, यह इसका जो color होगा, हमारा वो कैसा होगा, white color होगा, कैसा होगा, white color होगा, और यहाँ पर, जो magnesium था, वो हमारा किस color का था, ग्रे कलर का था, ग्रे कलर का हमारा magnesium ribbon था, तो last point हमारा क्या कहता है, वो last point कहता है यहाँ पर, what do you observe, हमने क्या observe किया, जैसे कि reaction हमने आपके सालों में लेख दिये, मैंने, तो हमने क्या देखने मिला है, जो magnesium ribbon के एक solid है, ठीक है, यह solid है magnesium ribbon, जब इसको जलाया, तो यह भी solid form में था, अग़र किस form में हो गया, बढ़र फॉर्म में हो गया, पॉर्डर फॉर्म में हो गया, जो color था, हमारा magnetism oxide हमारा जो राक बने हमारी, तो राक बनेगी magnesium oxide की, और उस magnesium oxide के color होगा, वो हमारा होगा white, क्या होगा? वाइट कलर होगा ठीक है तो यहां से अब देख पाऊगे कि ग्रे कलर से जो कलर चेंज होगा हमार किसे चेंज होगा वाइट कलर मेंचेंज हो गया दूसरा बिलकुल यह सॉलीड है के रिबन था और बाद में से यह हमारी कुल मिलाकी रियेक्षिन है इस एक्टिविटी की इस रियेक्षिन को ध्यान से देखिएगा काफी इंपोर्टेंट है ठीक है ध्यान रखना इस बात पर तो अब इसमें कुछ प्रिकॉशन से जब भी हम मैगनीशियम रिबन को जलाएंगे ठीक है जब भी हम किसको चौन मैगनीशियम है हमारा मैगनीशियम रिबन को हम जलाते हैं तो हमारा इस फ्लेम होती है बिल्कूल कैसे आती है वाइट अधे डैजलिंग प्लेम हमें देखने को मिलती है और जो आखों को काफी प्रभावीत कर सकती है इसलिए इस दौरान हमें कभी भी सीधा हमें जलते हुए रिबन के तरफ नहीं देखना जाएंगे, क्योंकि हमारी आखों को ये खराब कर सकती है, ठीक है, एक तो कोशन हमारे ये हो गया, जो मैंगनिशियम रिबन जलता है, तो किस परकार की लाइट हमें देखने को मिलती है, बिल्कुल, वाइट डैजलिंग लाइट हम हमारे हैं से बतायत हमेने की मैंगनिशियम रिबन को हमें सेंड पेपर के मदद से हमें क्यों साफ करना चाहिए, ठीक है, क्यों साफ करना चाहिए, मैंगनिशियम जो रिबन है, मैंगनिशियम रिबन क्या करता है, ये ओक्सिन से कमबाइन करकर, एक मैटल है, तो मैंगनिश यहनिने magnesium oxide की परत बना लेता है और कई बार हमें देखने को मिलता है एक carbonate की layer एक carbonate की layer ठीक है, magnesium carbonate की layer भी form हो जाती है magnesium ribbon की उपर जिसके चलते उसको जलाना काफी कठीन होता है असानी से जलानी ही पाते हैं इसी लिए हमें क्या करना पड़ता है magnesium ribbon को जलाने से पहले हमें साप करना पड़ता है ताकि उसको आसानी से क्या कर सकें जला सकें तो यह question हमारे यहां से हो गया हमें color change में देखने को मिला ठीक है, gray to white और जो flame कैसी थी हमारी बिल्कुल white dazzling flame थी ठीक है दूसरा, एक question हो और हमारा बना जो कि board के point of view से काफी important है वो यह कि जब भी हम magnesium ribbon को जलाते हैं lab के अंदर उसे हमें क्या करना चाहिए? send paper से साप करना चाहिए send paper से साप क्यों करना चाहिए? ताकि उसके उपर जो एक परत जमी हुई है magnesium oxide की उसको साप किया जा सके ताकि उसको मासाने से बर्न कर सके दूसरी जो activity दिरखी है हमारे 1.2 activity 1.2 इसमें क्या दिरखा है बटाई के lead nitrate हमें लेना है lead nitrate का solution हमें लेना है test tube के अंदर ठीके PB का chemical formula किया है PB NO3 का whole toys ठीके colorless यह याद रखना है वई यह जो है कैसा है colorless solution होता है और इसके अंदर में क्या add करना है फिर potassium iodide यह भी हमारा colorless होता वही potassium iodide potassium मतलब K और iodide मतलब I ठीक है potassium iodide हमें क्या करना है lead nitrate के अंदर potassium iodide को add करना है ठीके दोनों ही colorless है ठीक है तो क्या निकल लगर के आएगा उसको हम जानने की कुशिश करते हैं भी तो हमने क्या लिया एक test tube ली ठीक हमने क्या लिया उटा है एक test tube ली इस test tube के अंदर हमने सबसे पहले add किया lead nitrate PB NO 3 का whole twice add करने के बाद हमने क्या किया उसके बाद lead nitrate के solution के अंदर हमने add किया potassium iodide क्या एड़ गया potassium iodide अब इन दोनों के बीच इन रियक्शन होगी तो क्या देखने मिलेगा हमें हमें देखने मिलेगा PB I2 potassium lead iodide plus हमारा जो potassium यहां से NO3 यहां से हमारा तो क्या मनेगा 2K हमारा बैनस करेते इसको हम ठीक है KNO3 potassium nitrate twice or potassium nitrate तो यह reaction हमें देखने को मिलती है जब हम lead nitrate को के अंदर हम potassium iodide को add करते हैं और यह तो lead nitrate है it is colorless बिटा कैसा होता है एक colorless solution होता है यह भी हमारा कैसा होता है colorless solution है हमारा यह ठीक है मगर तो lead iodide हमारा मिलेगा यह मिलेगा हमारा yellow color का कैसा मिलेगा एक yellow color के precipitate हमें देखने को मिलेगे यहाँ पर हमने यहाँ पर क्या डाला भाई potassium nitrate का solution है colorless solution है इसके नम क्या डाला potassium iodide क्या डालेगे यहाँ पर तो हमें क्या देखने को मिलेगा क्या देखने मुण भी आपर पीले कलर का एक कुछ इनसॉल्यूबल सा सबस्टांस हमें देखने को मिले रहे कुछ इस परकार से ठीक है पहले लेक्षे बने बताया था कि यह जो इनसॉल्यूबल जो सबस्टांस बना है हमारे हां से ठीक है अब यह जो इनसॉल्यूबल सबस्टांस हमारे हां पर इसे ही कहते हैं बीटा हमने प्रेसिपीटेट weet के क्या करते हैं थीसर्स लेक्षे वह न बताया था जबी को भी केμिकल reaction होगी, वहाँ पर एक insoluble substance बनता है, decent precipitate कहते हैं, तो ये reaction हमारी board के point of view से काफ़ी important है, तो हमें इसको ध्यान में रखना है, जब भी lead nitrate, PVA NO3 का hold to ice, तो याद रखना, lead iodide के साथ reaction करवाते हैं, दोनों colorless हैं, तो potentialary, potential market के साथ, तो हमारा जो product बनता है, हमारा वो क्या बनता है, lead iodide बनता है, जिसका color कैसा है, yellow color होता है, ठीक है, और साथ हमें colorless solution मिलता है, किसका potassium nitrate का, तो यहाँ पर हमें देखेंगे, कि ये जो हमारा LHS है, ये जो हमारा LHS है, और ये हमारा कहा है, right hand side RHS, ठीक है, LHS में दो चीज़े हमारी आपस में react हो रही है, एक तो हमारा lead nitrate, एक तो हमारा lead nitrate, दुसरा हमारा कौन सा है, potassium iodide, ये दोनों के दोनों क्या करते हैं, ये दोनों के दोनों कहलाते हैं reactance, क्या कहलाते हैं, दोनों के दोनों reactance कहलाते हैं, जो कि येलो कलर की थी और एक हमारा पोटेक्शनम नइटरेट बना ये सॉलूशन हables था हमारा ये कलेवलश थे त्था हमारा ये हमारी क्या बने दो हमारे product बने ठीक है किसी भी स्थानी प्थायो लाइप्ट है हमारे क्या होगा we SHP किसी chemical change में क्या होगा कि वहाँ पर क्या चेंज हुई भाई, state change हुई हमारी, ठीक है, दूसरा हमारा क्या हुआ, color हमारा change हुआ, यह हमारा दूसरी activity के इंदर भी था, color change, ठीक है, यह लोग लगा रहाया था, तीसरा हमारा क्या हुआ, एक insoluble, एक insoluble substance हमारा बना, जिससे हमने क्या कहा था विटे, precipitate कहा था, हमने क्या कहा था, precipitate कहा था, और वो precipitate किस color का था, yellow color का था, ठीक है, तो यहां से क्या दिखिंग, तीन पॉइंट में, state change होती है, color change होता है, एक insoluble substance बनता है, जिसे हम क्या कहते है, precipitate कहते हैं, और precipitate हमारा कैसा था, yellow color का था, ठीक है, तो यह कुछ हमारा क्या था, activities थी, जो हमारी 1.2 में थी, तो यहां से वो clear हो गया होगा, अब activity जो 1.3 है, वो हमारी क्या कहती है, activity 1.3 क्या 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 थी है, take a few zinc granules in a conical flask, यह दिखा रखा हमारा activity 1.3 का डाइग्राम है, एक कौनिकी कहीं हमारी के परकार कहीं हमारी एक कौनिकल फ्लास्क है, इस कौनिकल फ्लास्क में क्या लेना है वेटा हमने है, इस कौनिक फ्लास्क में zinc granules लेना है, तो यहां साइड में रेक्शन लिए जड एन, zinc, ठीक है, और test tube, यह कौनिकल फ्लास्क ले लो, उसके बाद क्या लिखा है, add dilute hydrochloric acid और sulfuric acid, कोई भी dilute acid ले सकते हैं, hydrochloric acid में से और sulfuric acid में से, तो हमने आपर कह लिए बेटा, dilute HCL हमने ले लिया, ठीक है, caution के handle the acid is required, acid को हमें अच्छे तरके से handle करना है, ठीक है, क्योंकि हमें पता है acid क्या कर सकती है, burn जला देती है, काफि corrosive nature होती है, इसको हमें क्या करना पड़ता है, बड़ी ही समझधारी तरीके से हमें इसको क्या करना है, handle करना पड़ता है, Do you observe anything happening around the zinc granules, आगे क्या क्या करता है, क्या तुम्हें कुछ दिता है, जिन ग्रनूल से चारों तरफ कुछ हो रहा है, टेस्ट ट्च ट्च करके देखो, क्या वहां पर आपको किसी परकार का तापपान के अंदर चेंज आपको देखने को मिला, ठीक है, तो आए जो डाइगरामिक इसकी मतब से मैं समझदने कोशिश करते हैं, तो ये जो बॉटम है, यहां पर देख रहे हैं, कुछ ग्रनूल स है, यहां पर दिखार के रहे हैं, यहां पर दिखार के रहे हैं, डिलूट सल्कुरी कैसी, मैंने यहां रियक्शन भी लिखा हुआ है, डिलूट HCL, एक ही बात कोई भी ऐसी आप ले सकते हो, जैसे ही आपने ऐसी डाला, तो जिंक ग्रनूल्स के चारो तरफ देख पाओगे चोटे-चोटे आपको bubbles नंदर आ रहे हैं, यह जो bubbles है, वो bubbles किसके हैं वही, hydrogen gas के, किसके हैं, hydrogen gas के हैं, तो reaction हमारी क्या बनी है, यहां से, देखे हैं, तो reaction हमारी क्या बनी है, कि जो जिंक है, जिंक को हमने dilute HCl, hydrochloric acid के साथ reaction करवाई, तो हमें क्या आप देखने में मिला भाई, GnCl2, जिंक क्लोराइड हमें देखनी, उरक्टर मिलेगा, साथ में हमें क्या आप देखेगी, hydrogen gas, ठीक है, यह उपर का arrow दिखार, का मतलब क्या है, कि hydrogen gas release हुई है, यह उपर की तरफ आप दिका है, जा रही है, ठीक है, तो जड़न ऌचल, टूइ सोफ HCl, बैलन्स करते है, तो जिंक को जब हमने dilute HCl से react करवाया, तो हमें क्या देखने में मिला, GnCl2, क्या देखने में मिला, GnCl2, हमें देखने में मिला, एक colorless solution, और साती में साथ हमें क्या देखने मिले, bubbles हमें देखने म मिले किसके है यह यहां से हमें क्या देखनें मिला? Evolution of gas, एक पॉइंट और हमने नोट किया था, वहां पर क्या नोट किया थे बेटा? कि जब भी कोई भी chemical change होगा, chemical reaction होगी तो वहां पर हमें क्या देखने मिलेगा? Evolution of gas हमें देखने को मिलकी है. ठीक है? तो activity हमारे क्या देर खा था वही? Sulfuric Acid देर खा था, उससे भी हम reaction कर वा लेते हैं कोई confusion ना रहे Jink प्लैस Dilute H2SO4 यहां से हमें क्या मिलेगा? ZNSO4 Jink Sulfate Plus Hydrogen Gas ठीक है? यह हमारे पास क्या आ गया? Jink Sulfate क्या आ गया? Jink Sulfate आ गया और यहां पर हमारे पास क्या आ गयी? Hydrogen Gas यहां पर क्या आ गयी? Hydrogen Gas आ गयी? ठीक है? यह हमारे क्या था? Jink था बेटा यह Hydro Chloric Acid है यह आपकी क्या है? Sulfuric Acid है ठीक है भई? यह दोनों रेक्षन हमारे पास आ चुकी है इसको ध्यान से देखीगा दोनों यह रेक्षन में क्या देखना मिलती है? Hydrogen Gas निकल रही है? तो चोथा पॉइंट हमारे क्या आगए? Evolution of Gas जब भी कोई Chemical Reaction होगी वहाँ पर क्या होगा? Gas का Evolution होगा एक पॉइंट और दे रखा था पड़ा अक्टिविटी में हो क्या दे रखा था? क्या वहाँ पर कोई Change हमें देखने को मिलेगा Temperature के अंदर बिल्कुल देखने मिलेगा जब भी कोई Acid का Reaction होता है Metal के साथ वह दोरान क्या होती है? बेटा Heat Release होती है Heat Release होती है Heat Release होती है ठीक है? तो Acid Reaction जिसके अंदर Heat Release होती है इन्हें कहते हम Exothermic Reactions कहते है Exo मतलब निकलना Thermic मतलब Heat ऐसी Reaction, Chemical Reaction जिसमें Heat का Evolution होता है Heat Release होती है उसे कहते है Exothermic Reaction जैसा कि हमें बता है Heat Release होगी तो उसका Temperature भी क्या होगा? चेंज होगा यानि कि Change in Temperature is observed During the Reaction of Jink with the Dilute Hydrochloric Acid और Dilute Sulfuric Acid ठीक है? तो इतनी भी activity हमने पड़ी जहां जार से महरा question बनता था हमने डिसकस किया वो याद रखना ठीक है? कि Magnesium Ribbon को हम क्यों साफ करते हैं? जो जब Magnesium Ribbon को जलाते हैं उस claim का तो claim कैसे होती है? और जो Magnesium Oxide होता है जो powder बनता है उसका color कैसा होता है? दूसरा कि Lead Nitrate का color कैसा होता है? colorless होता है Potassium iodide का color कैसा होता है? colorless होता है नगर इनके बीच जो reaction होती है जब lead iodide बनती है lead iodide बनती है तो इस lead iodide का color कैसा होता है? yellow color कैसा होता है? yellow color होता है ये भी बात no down करना बड़ा ही important है NTSC के point of object काफी important है ठीक है, lead iodide का color कैसा होता है, yellow होता है, और ये किस form बे बनता है, insoluble, insoluble substance होता है, yellow color का, जिससे हमने क्या कहा था, बेटा, precipitate कहा था, ठीक है, ये सारी बातें आपको no doubt रखनी है, और जब भी metal का reaction होती है, dilute hydrochloric acid के साथ, या sulfuric acid के साथ, हमेशा ही hydrogen gas वहाँ पर क्या होती है, liberate होती है, release होती है, evolve होती है, याद रखना है, और ऐसी reaction हमेशा कैसी होती है, exothermic reactions होती है, ये सारा हमरा conclusion था, इन तीन activity का, तो सारी activity करने के हमें क्या देखने हो मिला, तो from the above three activities, we can say that any of the following observation help us to determine whether a chemical reaction has taken place, इतने तीन activity हमने पड़ी है, इनकी observation से, इनको देखने से में क्या पता कलता है, कि ऐसी कुछ हमें देखने को मिलता है, following जो points है, अगर ऐसा हमें कुछ देखने को मिलता है, तो वहाँ पर कोई chemical reaction हो लिए, तो सबसे पहला point हमारे क्या है चेंज इन स्टेट, ठीक है, वहाँ पर सॉलीड था, मैंगेशे वरिबन और पॉल्ट फॉर्म में करनोट हो गया, second में हमारे क्या हुआ था एक इन सॉलीबल सबस्टांस बना था, state चेंज हो रही थी वहाँ पर भी, चेंज इन कलर, फ्रस्स में हमारे कलर चेंज हुआ था second जो activity थी, यहाँ पर हमारे कलर चेंज हुआ, ठीक है, colorless solution से क्या बना, insoluble precipitate बना, और third जो activity थी हमारे यहाँ पर हमें क्या देख में ली, evolution of gas, hydrogen gas का evolution हमें देखने में मिला, और उसी activity हमें क्या देख में, changing temperature, third activity हमें क्या देखने में मिला, कि कि जब हम test tube को touch करते हैं, तो test tube हमारे कैसे होती है, हमें गर्म मैसूस होती है, इसका मतलब क्या हुआ, उस solution का तापमान बड़ा, जब zinc और acid का reaction हुआ, उस दोरान क्या release हुई बटा, heat release हुई, तो changing temperature में देखने में हुए, ठीक है, as we observe, the changes around us, we can see, there is a large variety of chemical reaction taking place around us, जब हम देखते हैं हमें हमें आस पास कापी सारे बदलावों को, तो हमें ये पता चलता है कि वहाँ पर हमें क्या ताप से chemical reaction जो है, हमारे आस पास पो रही होती है, तो we will study about the various types of chemical reactions and their symbolic representation in this chapter, आगे इस chapter में हम बात करें किसके बारे में, different types of chemical reactions क्या हो गी है, और उनको हम से एक सिंबल के form में किस परकार से इसको करते हैं, यानि कि हम कहें कि राइटिंग है chemical equation, chemical equation कैसे write कर सकते हैं और उसको balance कैसे करना है, ठीक है, और उसके बात हम बात करेंगे different type of chemical reactions के बारे में, ठीक है, तो यहाँ से ही जो निकलके हमारे आया कि chemical equations क्या होती है, जैसे कि मैंने बताया आपको, activity 1.2 में, तो hydrogen gas का जो formation हूँ, आता by direction of dilute sulfuric acid और zinc, या फिर hydrochloric acid, ठीक है यह जो change आया था, यही हमारे कहा है chemical change है, और इसी को हम कहा करते है, chemical equation कहाते है, activity 1.2 में हम क्या लिखा है, जैर कि मैंगनीशियम रिबन को जलाते हैं, मैंगनीशियम रिबन को जलाते हैं, भाई, in the presence of oxygen, it gets converted to magnesium oxide, हमने आलड़ी डिसकस करते हैं, this description और a chemical reaction is in a sentence form is quite long, ठीक है अगर शब्द के रूप के लिखा रहे हैं, काफी लंबा हो याता है, इस लिए, इस चीज़ क्या करते हैं, shorter form में लिखने की कोशिशिस करते हैं, ठीक है, the simplest way to do this is to write it in the form of word equation, सबसे असान तरीका क्या हमरे करने का है, लिखने का word equation को जैसे की लिखा हुआ है, magnesium plus oxygen, ठीक है, is equal to magnesium oxide, यह simple सा तरीका है, एक word की form में लिखने का, किसी भी chemical change को, किसी भी chemical reaction को, ठीक है, यही हमारी क्याकलाती है, chemical equation, the substance is that undergo chemical change in the reaction, magnesium and oxygen, यहाँ पर हम देखा, तो magnesium oxide क्या है, यह आपस में react कर रहे हैं, ठीक है, आपस में मिल रहे हैं, और इसके बदले में क्या है, a new substance is formed, that is called magnesium oxide, तो आरे सिस्टम देखोगे, यहाँ पर एक नया substance बना है, magnesium oxide, ठीक है, और यह जो नया substance जो बना है, इसे ही कहते हैं product, ठीक है, यहाँ से बात तो निकल करके आ रही है, जब भी कोई भी chemical reaction होगी, ठीक है, कोई chemical change होगा, तो वहाँ पर क्या involved होंगे, reactants involved होंगे, और क्या बनेंगे वहाँ पर हमारे products हमेशा बनेंगे, reactants हैंड, product हमारे वहाँ पर involved होंगे, ठीक है वही, तो reactants और, और जैसे कि मैंने पहले बताया था, कि जो reactants हैं, इनको left hand side में लिखते हैं, प्लस sign के साथ, ठीक है, इसी प्रकार से हम right hand side में क्या लिखते हैं, प्लस sign के साथ हम products को दरसाते हैं, तो यहाँ पर, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, कि magnesium, मैंने बताया था, प्लस oxygen, जब react करेंगे, तो हमारे क्या बनेगा बेटा, magnesium oxide बनेगा, ठीक है, तो यह हमारे LHS है, यह हमारे क्या होगे, यह हमारे right hand side है, सिदे हाथ की तरफ है, तो यह हमारे क्या होगे, products होगे, ठीक है, products होगे, तो यहाँ पर एक single एक नया सब्सक्रांस बन रहा है, तो इसलिए यहाँ पर plus का side नहीं है, जैसा कि हमने देखा था, किसके अंदर, lead nitrate के अंदर, lead nitrate को हमने react करवाया था, किसके साथ बेटा, potassium iodide के साथ, तो यहाँ पर हमने क्या मिला था, PBI2 मिला था, plus क्या मिला था, KNO3, तो यहाँ पर देखो कि दो product बन रहे हैं हमारे, और दो के बीच में क्या है, plus का side है, ठी इसलिए यहाँ पर क्या plus का side नहीं है, यहाँ पर दो product बन रहे हैं, इसलिए इनके बीच में क्या product का plus का side है, ठीक है, बास समझे में आजूट है यहाँ पर, ठीक है, तो यह तो था हमरा lecture आज का, किसके बारे में, कि chemical change की कौन कौन सी properties होती है, ठीक है, यहाँ simple सी बात करे हैं, characteristics of chemical change, पहला, change in state, इतनी भी हमारी reactions है, इनके जो basic point में आपको बताए हैं, वो याद रखने है, board के exam के लिए भई, NTS से में काम आई है, ठीक है, चेंजे इन, change in color, पीशरा हमारे पास क्या है वई, change in temperature, हमारा हुआ था, चोथा point क्या था हमारा, evolution of gas, evolution of gas, ठीक है, पांच हुआ मैंने बताया था, formation of a, formation of a, precipitate, प्रेसिपिटेट हमारा वहाँ बना था, ये पांच पॉइंट अगर आप नदर आते हैं, तो समझ लिए जिए, कि हमारा change क्या है, chemical change है, ठीक है बाई, दूसरी बाद, chemical change के हम बात कर तो रहें बटा, कि chemical change होता है, इसकी definition क्या होगी, what is the chemical change, ठीक है, the process in which a new substance, a new substance is formed with new properties new properties from a substance or two two or more than two substances more than two substances, ठीक है, तो chemical change के एक ऐसा फिनोमिन आज जिसमें के एक नया सब्स्टांस बनता है, और जिसकी property के बिल्कुल नहीं होती है, इनकी जो नया सब्स्टांस बनता है, उसकी property, reactant की property से बिल्कुल अलग होती है, ठीक है वाई, याद रहे गई है, तो इस दौरान क्या होता है, बेटा पुर chemical change के दुरान क्या होता है, chemical change के दुरान क्या होता है, एक point और हमारा important choices करते हैं, वही, rearrangement of atoms, आपने atoms पढ़ा ओको 9th class में, ठीक है, वही बात हो रही है, जब भी कोई chemical change होगा, chemical reaction होगी, वहाँ पर हमें क्या देखना होगा, rearrangement of atoms हमें देखने को मिलेगा, जैसे कि अगर हम किसी चीज को जलाते हैं, मालो carbon को जलाया, हमने के लकड़ी को पेपर जलाया, carbon के बनी होती है, in the presence of oxygen, तो हमारा क्या बना, CO2 बना, यहाँ पर carbon अलग था, oxygen अलग था, अब दोनों combine करके क्या बना दिया, CO2, यारी कि carbon और oxygen क के दो atoms थे, यह rearrange हो गई, और rearrange करने के दो हमने क्या बनाया, एक molecule बनाया, किसका carbon dioxide था, ठीक है, उसी प्रकार से, जो zinc वाली हम reaction ले लेते हैं, zinc plus HCl, dilute HCl था हमारा यह, यहाँ पर क्या बना, ZnCl2 plus H2, ठीक है, प्रवाइज बना, zinc के साथ क्या पहुंच गया, HCl से ले गया और hydrogen यहाँ से हमारा क्या हो गया, बिल्कुल अलग हो गया, तो यहाँ देखने हो क्या मिला, rearrangement of atoms, zinc का atom, chloride के अटम साथ कम्बाइन कर गया, और hydrogen के atoms थे, अलग हो गया हमारा किसे, hydrochloric acid से, in the form of hydrogen gas, तो यह हमें देखने को मिलता है, rearrangement of atoms, इनहें chemical change, और chemical reaction, तो यह तो था हमारा का lecture किसके बारे में है, कि chemical change क्या होता है, chemical change की क्या-क्या विशेस्ता ही होती है, हमने NCRT की बहुत important activities के द्वारा समदने की कोशिश करी, ठीक है, उनको ध्यान से सुनिएगा, तो कि वो बोर्ड में पूछे जाने वाले बड़ी important question है, MCQ के अंदर भी आते हैं, और ए कौन-कौन सी characteristics हो सकती है, किसके chemical change की, और last में हमने discuss किया कि chemical equation क्या होती है, उसकी definition, reactants क्या होते हैं, products क्या होते हैं, और chemical equation, chemical reaction की दोरान हमें क्या देखने को मिलता है, rearrangement of atoms हमें देखने को मिलते हैं, तो ये तो था आज का lecture हमारा chemical equations की बारे में, और chemical reaction के बारे में, chemical change के ठीक है कुछ important reactions के दौर हमने जानने की कोशिश करी तो next lecture में हम बात करेंगे किसके बारे में कि हम chemical equations को किस परकार से लिख सकते हैं उनको balance कैसे कर सकते हैं इन दो concept को हम आने वाल lecture में discuss करेंगे तो बने रही है यूही मेरे साथ कार्थिक online classes के अंदर अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो like कीजिएगा, हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा और चैनल को अपने दोस्तों के साथ share कीजिएगा ताकि इसी परकार के जो series है हमारी chemistry की plus 10th class ही इसके lecture आपको लगातर मिलते रहें और साथ इस साथ plus one plus two की पाइलो जी जो हमारी है उसके भी updates आपके बड़े भाई बहन जो है अब दोस्त जो हैं उनके लिए भी ये series हमारी चलती रहें बायू की तो बनेरी मेरे साथ कारते के online classes में तो आज के लिए बस इतना ही next lecture में फिर मिलेंगे एक नई topic साथ तब तक के लिए have a nice day